हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Guruji 24/7 में। दोस्तों, आज की इस बेसिक मैथ एपिसोड में हम लोग सीखेंगे वर्गमूल का जोड़, एडिशन ऑफ रूट, जो कि बहुत ही आसान होने वाला है। उम्मीद करता हूं कि अगर यदि आप इस वीडियो में शुरू से लेकर के अंत तक बने रहते हैं तो आपको किसी भी प्रकार का दिक्कत नहीं होगा और आप तुरंत में वर्गमूल का जोड़ निकाल देंगे। ठीक है, यहाँ पर आप लोगों के सामने कुल चार प्रश्न लिया गया है। इन चारों प्रश्नों को हल करके इसके माध्यम से हम लोग समझेंगे कि इसको कैसे तुरंत बनाया जा सकता है। ठीक है, बहुत लोगों को कन्फ्यूजन हो जाती है, तो उस कन्फ्यूजन को दूर करने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से लेकर के अंत तक जरूर देखें। ठीक है, तो यहाँ पर टोटल चार प्रश्न है और चारों प्रश्न अलग अलग टाइप से है, जिसमें कि प्रोसेस सबका सेम रहेगा, तो इसलिए जो है आप इसको बारीकी से समझने का प्रयास करेंगे। पहला नंबर प्रश्न हम लोग का है कि सात रूट अंडर तीन प्लस में है पाँच रूट अंडर तीन। जब आपको इसका कंसेप्ट क्या है कि जब आपको ये रूट के अंदर जो संख्या रहता है, रूट के अंदर जो नंबर रहता है, ये सेम सेम मिले तो इसका क्या करना है, इसको डायरेक्ट जो बाहर में संख्या रहता है उसको जोड़ करके उस बेस को लिख देना। जैसे यहाँ पर देखिए, यहाँ पर रूट के अंदर सेम संख्या तीन है और यहाँ भी क्या है, तीन है। तो क्या करेंगे, बाहर में जो नंबर रहेगा, जैसे यहाँ पर सात है और यहाँ पर क्या है पाँच, इनको और इनको जोड़ लेंगे। इन दोनों को क्या करना है, जोड़ लेना है। तो सात पाँच बारह, सात पाँच कितना हो गया, बारह हो गया, और इन दोनों रूट तीन में से कोई एक रूट तीन आ जाएगा। ये आपका आंसर हो गया। क्लियर है। चलिए सेम इसी प्रकार के एक नंबर के जैसा एग्जांपल दूसरा नंबर में भी लिया गया है। इसके बाद तीसरा नंबर में थोड़ा अलग है, चौथा में भी थोड़ा अलग है। तो दूसरा नंबर में देख लेते हैं। सबसे पहले दूसरा नंबर का प्रश्न हम लोग का क्या है, दूसरा नंबर का प्रश्न है कि बारह रूट अंडर पाँच plus eighteen into root under five. ठीक है, तो इसमें भी देखिए, इसमें आप गौर से देखेंगे तो दोनों के साथ, दोनों नंबर के साथ जो रूट में संख्या आया है वो क्या आया है, सेम सेम आया है। यहाँ भी रूट पाँच है और यहाँ भी क्या है, रूट पाँच है। अभी आपको तुरंत बताया गया एक नंबर में क्या करना है, जब सेम सेम नंबर आपको रूट के अंदर रहेगा जिसको कि रूट से बाहर नहीं निकाला जा सकता, जैसे ये रूट पाँच तो बाहर नहीं निकलेगा, अगर यदि ये सेम सेम है तो क्या करना है, इस बाहर वाले नंबर को जोड़ देना है, यानी कि बारह के साथ अठारह को जोड़ देंगे। जब बारह को अठारह से जोड़ेंगे तो क्या होगा, अठारह बारह होगा तीस, ठीक है तीस, और रूट पाँच सेम सेम है दोनों में तो एक रूट पाँच आ जाएगा। ये आपका आंसर हो गया। क्लियर है। चलिए तीसरा नंबर में देखिए, तीसरा नंबर में एक अलग टाइप का है। तीसरा नंबर में प्रश्न हम लोग का क्या है कि root under seventy five plus root under forty eight. देखिए यहाँ पर आपको रूट के बाहर कुछ नहीं है और रूट के अंदर भी जो संख्या है वो अलग अलग है। तो सबसे पहले अगर यदि ये सब संख्या का जब फैक्टर हो सकेगा, अगर यदि संभव हो तो उसको क्या करेंगे, सबसे पहले फैक्टर कर लेंगे, मतलब गुणनखंड उसका कर लेंगे। जैसे ये पचहत्तर को आप जब गुणनखंड करेंगे पचहत्तर का तो क्या प्राप्त होगा, देखिए दो से नहीं लगेगा तो ये तीन से कटने वाला है, है ना, तीन से जब काटेंगे तो ये पच्चीस यहाँ पर होगा, ठीक है, और यहाँ पर देखिए क्या होगा, फिर पाँच से कटेगा तो पच्चीस पच्चीस, यानी कि इसको लिख सकते हैं क्या, इसको लिख सकते हैं three into five into five, ठीक है। उसके बाद उसी तरह क्या करेंगे, अड़तालीस का भी गुणनखंड कर लेंगे। अड़तालीस यहाँ पर साइड में कर लेते हैं, अड़तालीस का गुणनखंड, इसको दो से देंगे तो कितना होगा, ये चौबीस होगा, फिर दो से देंगे तो बारह हो जाएगा, यहाँ पर दो से देंगे तो छः होगा, और फिर दो से देंगे तो यहाँ पर कितना होगा, तीन हो जाएगा, ठीक है। तो इसको क्या करेंगे, यहाँ पर इसको लिख सकते हैं two into two into two into two, है ना। चार बार दो आया है तो चार बार दो लिख लेंगे, उसके बाद गुना में तीन है तो गुना में तीन रहने देंगे। क्लियर है। चलिए अब देखिए, आपको आ, आपको वर्गमूल का नियम पता है कि जब वर्गमूल के अंदर कोई भी संख्या का जोड़ा लग जाता है तो उसको क्या करते हैं, बाहर कर लेते हैं। तो यहाँ से एक पाँच बाहर आ जाएगा, बचेगा अंदर में क्या, तो रूट तीन बचेगा, ठीक है। और यहाँ पर देखिए दो का दो ठो जोड़ा लगा है, है ना, यानी कि दो चार बार आया है तो दो जोड़ा लगा है, तो इसमें से क्या होगा, एक जोड़ा एक इस जोड़ा में से एक दो निकल जाएगा और इस जोड़ा में से एक दो निकल जाएगा, मतलब दो गुना दो करेंगे तो कितना होगा, चार बच जाएगा। तो चार रूट इसको लिख सकते हैं क्या, चार रूट थ्री, है ना, चार रूट तीन हो जाएगा। अब इसको हम लोग आसानी से जोड़ सकते हैं। अब देखिए ये फॉर्मेट जो आया एक नंबर की तरह ही आ गया, है ना, एक और दो नंबर में जैसा फॉर्मेट था वैसा ही आ गया। यहाँ पर आप देख सकते हैं जैसा एक नंबर में था और दो नंबर में था वैसा ही आ गया। अब इसको क्या करेंगे, आसानी से जोड़ लेंगे तो क्या होगा, पाँच और चार मिल करके हो जाएगा नौ, nine into root three answer हो जाएगा इसका, ठीक है। चलिए आपको चौथा नंबर में प्रश्न है, बिल्कुल इन सभी प्रश्नों से अलग है, भिन्न है सभी से। तो क्या है चौथा नंबर में प्रश्न, चौथा नंबर में है कि छः इंटू रूट दो प्लस में पाँच इंटू रूट सात, ठीक है। अब यहाँ पर देखिए इसका जो रूट के अंदर जो संख्या है इसके साथ और इसके साथ जो रूट के अंदर संख्या है दोनों अलग अलग है और दोनों का फैक्टर नहीं किया जा सकता है, ठीक है, दोनों का फैक्टर नहीं किया जा सकता क्योंकि ये पहले से ही अभाज्य संख्या में है। तो अगर यदि ये दोनों जो संख्या है अंडर रूट में ये अगर समान समान नहीं हो तो हम लोग जोड़ नहीं सकते, तो मतलब इसका जो आंसर होगा यही होगा, इसको आगे हम लोग नहीं जोड़ सकते हैं, ठीक है, क्योंकि इसका जो ये अंडर रूट के अंदर जो है ये समान नहीं है, ना तो ये फैक्टर हो सकता है, है ना, तो इसलिए इसका जो आंसर होगा सेम सेम आंसर हो जाएगा। कह सकते हैं कि इसको कह सकते हैं इसको जोड़ा नहीं जा सकता, ठीक है, जो नंबर होगा वही आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के पास ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट जरूर करेंगे। Thank you for watching.